नमस्कार दोस्तों, मैं हिमांशु आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel eselling gyan में। दोस्तों, आज का ये वीडियो 20-25 दिनों के गैप के बाद आ रहा है, तो उसके लिए I am very sorry. Actually हुआ क्या, लास्ट मंथ फरवरी बिगनिंग में मैंने payment reconciliation services start की और उसी का अनाउंसमेंट वीडियो के थ्रू किया। तो जब मैंने उसका अनाउंसमेंट किया उसके बाद काफ़ी सारे सेलर्स ने payment reconciliation सर्विस में ऑप्ट इन किया और काफ़ी सारे सेलर्स अपने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी मंथ का payment reconciliation करा चुके हैं, अमेज़ॉन का, फ्लिपकार्ट का और मीशो का। तो उसके लिए क्या हुआ, जो मेरे को एक्सपेक्टेशंस थी कि इतने नंबर ऑफ सेलर्स शायद payment reconciliation सर्विस बिगनिंग में कराएंगे, उससे लगभग 3-4 गुना सेलर्स ने इस सर्विस में ऑप्ट इन किया और कहीं ना कहीं उसको मैनेज करने में ही मेरा ज़्यादातर समय निकल जाता था। वही है कि मैंने किसी सर्विस की स्टार्टिंग की थी तो उसको इफेक्टिवली मैनेज करने के लिए, अपने टीम को अच्छे से गाइड करने के लिए मेरा ज़्यादातर समय निकल जाता था और इस वजह से वीडियोस में डिले हो रहा था। और अब मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि ऐसा डिले आगे ना हो और मैं आपको टाइमली वीडियोस देता रहूं, टाइमली अपडेट्स देता रहूं। काफ़ी सारे लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज किया कि वीडियोस क्यों नहीं आ रहे हैं, तो वही है कि मैंने उन्हें स्पेसिफिक रीज़न तो नहीं बताया, लेकिन मैं इस वीडियो के थ्रू आपको बता रहा हूँ, तो I think अब आपको क्लियर हो गया होगा। बाकी आज इस वीडियो में हम मीशो के एक नए अपडेट के बारे में बात करेंगे, जो है रिटर्न और आरटीओ में मिलने वाले tampered shipment को लेकर। आज से लगभग 2-3 महीने पहले मीशो एक पॉलिसी लाया था जिसमें उन्होंने बोला था कि अगर कोरियर बॉय सेलर को रिटर्न में tampered shipment दे रहा है तो सेलर को उसे एक्सेप्ट नहीं करना है। और इस बारे में हमने काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन किया हुआ है पास्ट में। हो क्या रहा था, सेलर तो एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे क्योंकि मीशो ने उन्हें बोला था, लेकिन जब सेलर मीशो पे इसके लिए टिकट डालते थे कि हमने एक्सेप्ट नहीं किया है लेकिन अब आप हमें पेमेंट प्रोवाइड करें, तो मीशो उस पर कुछ भी सुनवाई नहीं कर रहा था और सेलर को ना ही वो पैकेट मिल रहा था डैमेज, ना ही मीशो की तरफ से कोई क्लेम मिल रहा था और टोटल नुकसान लग रहा था सेलर को। मीशो उस पर कोई भी सुनवाई नहीं कर रहा था। काफ़ी सारे वीडियोस हमने इसके ऊपर बनाए थे, मैंने आपके साथ प्रॉब्लम शेयर की थी, आप सारे सेलर्स का भी सजेशन आया था कि ये प्रॉब्लम ऑल ओवर इंडिया सभी सेलर्स फेस कर रहे हैं। और सही बताऊं तो अभी तक ये क्लैरिटी नहीं मिल पा रही थी कि एक सेलर को tampered shipment को एक्सेप्ट करना है या फिर नहीं करना। कुछ सेलर्स कर रहे थे, कुछ सेलर्स नहीं कर रहे थे। कोई सेलर अगर मुझसे भी पूछता था कि सर करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो मैं भी थोड़ा कंफ्यूज था इस चीज़ को लेकर, क्योंकि मीशो ने कोई भी प्रॉपर बताया ही नहीं हुआ था। मीशो ने बोला तो था कि tampered shipment आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर सेलर उसे एक्सेप्ट नहीं कर रहा था तब भी मीशो उसका क्लेम नहीं दे रहा था। तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन बना हुआ था और कहीं ना कहीं सेलर के लिए एक नुकसान था। लेकिन अभी मीशो ने इसके ऊपर एक अपडेट लेकर आया है जो कि मीशो ने कल यानी कि 18 मार्च को ही अनाउंस किया है।
तो उस अपडेट के ज़रिए मीशो ने बोला है कि अब से सेलर को टेम्पर्ड RTO या फिर रिटर्न शिपमेंट एक्सेप्ट कर लेने हैं। मतलब मीशो ने जहां पहले बोला था कि सेलर को tampered shipment एक्सेप्ट नहीं करना है, अब उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि सेलर को tampered shipment एक्सेप्ट कर लेना है। और tampered shipment एक्सेप्ट करते वक्त आपको POD में मेंशन कर देना है कि आपको जो पैकेट मिल रहा है वो टेम्पर्ड कंडीशन में है या फिर इंटैक्ट कंडीशन में है। आपको ये ध्यान रखना है अब से कि अगर आपको tampered shipment मिलता है तो आपको मैनुअल POD मिल रहा है तो मैनुअली टेम्पर्ड मेंशन करें। अगर आपके एंड पे OTP verified delivery हो रही है तो उस केस में उनकी डिवाइस में टेम्पर्ड मेंशन करें, लेकिन आपको टेम्पर्ड मेंशन जरूर करना है जिससे कि लॉजिस्टिक्स टीम के सिस्टम में अपडेट हो जाए कि सेलर को tampered shipment मिला है। और जब आप टिकट डालोगे तो उसमें भी अब मीशो ने एक और ड्रॉप डाउन ऐड कर दिया है जिसमें आपको मेंशन करना है कि पैकेट आपको इंटैक्ट मिला है या फिर आपको टेम्पर्ड मिला है। तो अगेन आप वहां पर भी टेम्पर्ड मेंशन करोगे। तो उसके बाद मीशो का कहना है कि चांसेस ऑफ अप्रूवल या फिर लॉजिस्टिक्स टीम आपको जो रिजोल्यूशन है उस पर प्रॉपरली दे देगी और आपको क्लेम अमाउंट मिल जाएगा। तो इस तरीके से मीशो जो है एक नया स्टेप लेकर आया है, एक नया SOP लेकर आया है जो कि उन्होंने अनाउंस किया है कल। और इसमें यह भी बोला है कि ये 15 मार्च से दिल्ली NCR और सागर में तो लॉन्च कर दिया गया है और 21 मार्च से पूरे रेस्ट ऑफ इंडिया में ये एप्लीकेबल हो जाएगा। तो देखो, मेरे को ना मीशो का कोई भी अपडेट आता है तो बहुत ज़्यादा खुशी होती नहीं है, इसलिए मैं आपको दिलासा भी नहीं देना चाह रहा कि ये बहुत अच्छा अपडेट है, क्योंकि इतिहास गवाह है इस बात का कि मीशो जब भी कोई अपडेट लेकर आया है बहुत ज़्यादा बेनिफिट किसी सेलर को हुआ नहीं है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, माइट भी आपका डिफर करे, लेकिन मुझे मीशो के पिछले 2-3 सालों में जो भी अपडेट्स आए हैं, जैसे वो सेलर सपोर्ट का कॉन्टैक्ट नंबर लेकर आए तो वो बहुत ज़्यादा भी फ्रूटफुल नहीं है। ठीक है, मैं मानता हूँ उन्होंने एक नई टीम बिठाई है, उन्हें एक्सपीरियंस होने में टाइम लगेगा, लेकिन वो बेसिक क्वेरीज का भी आंसर प्रॉपरली नहीं कर पा रहे हैं। उसके अलावा अभी ये जो tampered shipment की जब पॉलिसी लाई थी कि एक्सेप्ट नहीं करना है तो उस पर प्रॉपर कोई सुनवाई नहीं थी। तो अभी जो नया प्रोसेस लेकर आए हैं, नया फीचर लेकर आए हैं कि आपको tampered shipment एक्सेप्ट कर लेने हैं और ये मैंडेटरी करने हैं। अगर आप अब से आप नहीं करोगे तो मीशो ने क्लियरली कह दिया कि उस पर मीशो कोई भी सुनवाई नहीं करेगा। तो कोरियर बॉय किसी भी हालत में आपका पैकेट लेकर आए, आपको उसे एक्सेप्ट कर लेना है, मीशो ने क्लियरली मेंशन कर दिया है। ठीक है, तो बस इस वीडियो में मुझे तो बस यही अपडेट देना था। बाकी ये अपडेट एप्लीकेबल होने के बाद पूरे इंडिया में 1-2 हफ्ते बाद पता चलेगा कि किस तरीके से ये रिस्पॉन्स दे रहा है और सेलर्स इससे बेनिफिट ले भी पा रहे हैं या फिर नहीं ले पा रहे। बाकी आप मुझे बताइएगा अभी रिसेंट डेज में आप मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन में क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो बस इस वीडियो में मुझे मीशो के नए अपडेट के बारे में बताना था। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा।
वीडियो अगर आपको अच्छी लगी और हेल्पफुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आने वाले दिनों में आप किन टॉपिक्स पर वीडियो देखना चाहते हैं उसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही online selling से जुड़ी वीडियोस अपने चैनल पर लाता रहता हूं। फिलहाल अभी के लिए मैं चलता हूं। Thank you.